लेकिन हमने उनको निकाला नहीं, उसको रखा है बजट में और ये इंशाअल्लाह ताला टारगेट होगा। वैसे पीएनडी को नई स्कीम तो कोई नहीं है, लेकिन काम बहुत ज़्यादा मैं आपको बताता हूँ क्यों। मिनिस्टर साहब बैठे हैं, ये तीन सौ चौरानवे स्कीम तो ये निकाल देंगे एक डेढ़ महीने में इंशाल्लाह। हमने जो महंगाई हुई है उसकी वजह से जो कॉम्पोजिट शेड्यूल ऑफ रेट्स है उसको रिवाइज़ किया है और ये तकरीबन बारह साल बाद रिवाइज़ किया है हमने। उस रिवीजन की वजह से कीमतें बढ़ गई, तो जो स्कीमें अभी टेंडर नहीं हुई, जो अप्रूव नहीं हुई, उनकी कीमत बढ़ जाएगी। बजट में हमने 80 अरब रुपया रखा है फॉर एस्केलेशन पुरानी स्कीमों का। तो काफ़ी स्कीमें, नंबर मुझे नहीं पता, ये ये पीएनडी वाले ज़्यादा है, ये पुरानी स्कीमें जो हैं जो ये आएंगी रिवीजन में, उनको पीएनडी को बहुत तेज़ी से काम करना पड़ेगा ताकि वो जब तक अप्रूव नहीं होंगी तब तक उस पर फंड्स रिलीज़ नहीं हो सकते। तो काफ़ी काम है। इस तरीके से 303 अरब ऑनगोइंग स्कीम्स पे हैं, तीन एक सौ नौ अरब अनअप्रूव्ड स्कीम्स पे हैं, अस्सी अरब हमने रखे हैं एलोकेशन फॉर सी एस आर। इस तरीके से टोटल चार सौ तिरानवे अरब रुपए एक आते हैं। पचपन अरब रुपए हमने डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट में रखे हैं और उसके अलावा बजट ग्लांस कहाँ है जो हमारी फॉरेन प्रोजेक्ट असिस्टेंस है वो तकरीबन तीन सौ चौंतीस अरब रुपए इस साल हम दो सौ चौदह अरब रुपए खर्च करने में कामयाब हो जाएंगे इंशाल्लाह। अगले साल तीन सौ चौंतीस अरब रुपए रखा है। Seventy six point nine billion federal government से फॉरेन जो है हमारी फेडरल ग्रांट्स की सूरत में फॉर डेवलपमेंट आएगा, उसकी डिटेल मैं आपको अभी बताता हूँ। टोटल 959 बिलियन है। बड़े जो हैं हमारी प्रोजेक्ट्स या एलोकेशंस वो मैं आपको बताता हूँ। अच्छा, ये मैं आपको बता दूँ।